हाय एवरीवन, ढाबे और रेस्टोरेंट की dal makhani तो हम सब लोग को पसंद होती है। तो दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ढाबे स्टाइल dal makhani. इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि आप कितने आसान तरीके से बिल्कुल सिंपल इंग्रेडिएंट्स के साथ अपने घर में ढाबा स्टाइल dal makhani बना सकते हैं। आप सब लोग ये वीडियो पूरा देखिएगा, अपने घर में इस रेसिपी को ट्राई करिएगा और फिर मेरे को बताइएगा कि आपकी ये dal makhani कैसे बन के तैयार हुई। तो चलिए मेरे किचन में और देखते हैं मैंने किस तरीके से ढाबा स्टाइल dal makhani को बनाया है। तो फ्रेंड्स, dal makhani बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर दाल को उबाल के रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक कप उड़द की दाल ली है और आधा कप मैंने यहाँ पर Rajma लिया है। राजमे की जगह पे आप चने की दाल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उड़द की दाल और राजमे को आपको रात भर पानी में भिगो के रखना है ताकि ये सॉफ्ट हो जाए सुबह। अगर आप भिगोना भूल गए हैं तो सुबह एक बर्तन में पानी को थोड़ा गर्म करें, उसमें ये उड़द की दाल और Rajma डाल दें और एक बॉयल आने तक उसको उबालें। जैसे एक अच्छा सा बॉयल आ जाएगा आप इस बर्तन को ढक के रख दें और गैस को ऑफ़ कर दें। तीन से चार घंटे के बाद आपकी दाल जो है वो सॉफ्ट हो जाएगी। यहाँ पर दाल को मैंने pressure cooker में डाल दिया है, नमक डाल दिया है एक टीस्पून, तीन कप मैंने यहाँ पर पानी डाला है। अब यहाँ पर थोड़ी बहुत फ्लेवर की चीज़ें डालेंगे। दो काली इलायची, एक छोटा पीस दालचीनी का और दो तेज़पत्ता डाल दिया है। ढक के हम इसे हाई फ्लेम पे एक विसल, उसके बाद मीडियम फ्लेम पे हम इसे छः से सात विसल तक के लिए पकाएंगे। तो चलिए जब तक दाल पक रही है हम यहाँ पर छौंका बना के रेडी कर लेते हैं। पैन में मैंने यहाँ पर डाल दिया है तीन से चार टेबलस्पून ऑयल। आप चाहें तो इसे बटर में भी बना सकते हैं और घी में भी बना सकते हैं। दो पिंच हींग डाला, उसी के साथ साथ एक टीस्पून ज़ीरा और दो मीडियम साइज़ की यहाँ पर प्याज बारीक बारीक चॉप करी हुई, थोड़ा सा नमक डाला है। और अब आपको इसको फ्राई करना है तब तक जब तक जो आपकी प्याज है वो हल्की लाइट ब्राउन ना हो जाए। तो देखिए यहाँ पर प्याज का कलर चेंज हो गया है, हल्का हल्का ब्राउन कलर आना शुरू हो गया है। बस इस पॉइंट पे अब हम यहाँ पर डालेंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट एक टेबलस्पून। अगर आपके पास पेस्ट नहीं है तो आप यहाँ पर अदरक और लहसुन को घिस के भी डाल सकते हैं। एक से डेढ़ मिनट के लिए हम इसे फ्राई कर लेंगे। और अब हम यहाँ पर दो से तीन हरी मिर्च बारीक बारीक चॉप करी हुई वो डाल देंगे। दो मीडियम साइज़ के टमाटर थे उन्हें मैंने पीस लिया था वो डाल दिया है। थोड़े बहुत मसाले डालते हैं, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, एक teaspoon Kashmiri red chilli powder डाला है मैंने, एक टीस्पून धनिए का पाउडर डाल दिया है और आधा टीस्पून यहाँ पर मैं ज़ीरे का पाउडर डाल रही हूँ। इन सबको आपको मिक्स करना है बहुत अच्छी तरीके से। अगर आपको लग रहा है कि आपका जो मसाला है थोड़ा ड्राई है तो आप यहाँ पर दो तीन टेबलस्पून पानी भी डाल सकते हैं। देखिए यहाँ पर मिक्स कर दिया है और अब लो मीडियम फ्लेम पे हम इसे ढककर पकाएंगे तब तक जब तक ऑयल अच्छी तरीके से सेपरेट ना हो जाए। तो मैं इसे कवर कर देती हूँ।
थोड़ी देर बाद आप देखेंगे कि यहाँ पर जो मसाला है वो पक गया है। आप देख सकते हैं मसाला गाढ़ा भी हो गया है और ऑयल भी अच्छी तरीके से रिलीज़ हो गया है। तो अब हम यहाँ पर अपनी पकी हुई दाल डाल देंगे। तो देखिए यहाँ पर दाल को डाल दिया है मैंने। दाल को पकने के बाद आप थोड़ा सा मैश कर लीजिएगा, उससे क्या होगा ना, दाल की जो कंसिस्टेंसी है ना वो थोड़ी गाढ़ी और क्रीमी हो जाएगी। तो देखिए यहाँ पर दाल को डालने के बाद आपको अच्छी तरीके से मिक्स करना है। और अब हम यहाँ पर डालेंगे पानी। तो दाल में हम हमेशा गर्म पानी का ही इस्तेमाल करेंगे। गर्म पानी डालने से क्या होगा कि दाल बहुत अच्छी तरीके से मिक्स हो जाती है। और अगर आप गर्म दाल में ठंडा पानी डाल देंगे तो दाल और पानी अलग-अलग रह जाएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले तो मैंने मिक्स कर दिया है। एक कप भर के मैंने यहाँ पर गर्म पानी डाला है और इसे मिक्स कर देना है। इस पॉइंट पे आप नमक को चेक कर लीजिएगा। एक बात का आप ध्यान रखिएगा कि जब dal makhani ठंडी होनी शुरू होती है तो इसका जो कंसिस्टेंसी है वो गाढ़ा होने लगता है, तो उसी हिसाब से आपको दाल को पानी डालना है। तो देखिए यहाँ पर मिक्स कर दिया है। और अब आपको क्या करना है कि इसमें डाल देने हैं थोड़े से जिंजर जूलियंस, जो कि बहुत अच्छा फ्लेवर देते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप जूलियंस में ही डालें, आप इसे चॉप करके भी डाल सकते हैं। उसी के साथ साथ नमक थोड़ा सा कम था, मैंने नमक भी डाल दिया है। आधा टीस्पून यहाँ पर मैं डाल रही हूँ घर का बना हुआ खुशबूदार गरम मसाला और एक टीस्पून यहाँ पर मैंने कसूरी मेथी डाल दी है। इसे हल्का सा मिक्स करेंगे और लो मीडियम फ्लेम पे इसे ढककर हम कम से कम छः से सात मिनट के लिए पकाएंगे ताकि दाल में एक अच्छा सा फ्लेवर आ जाए। तो मैं इसे अब कवर कर देती हूँ और लो मीडियम फ्लेम पे इसे छः सात मिनट के लिए हम पकाएंगे। थोड़ी देर बाद आप देखेंगे कि यहाँ पर दाल कितनी अच्छी तरीके से उबल रही है। दाल का कलर भी बहुत अच्छा आया है। यहाँ पर मैंने चार बड़े चम्मच डाल दिया है फ्रेश क्रीम। क्रीम डालिएगा ज़रूर, क्योंकि क्रीम बहुत अच्छा फ्लेवर देता है dal makhani में। बट अगर आप नहीं खाना चाहते हैं क्रीम तो आप स्किप भी कर सकते हैं। क्रीम डाल के मिक्स कर दिया है। एक टेबलस्पून भर के डालिएगा यहाँ पर बटर, क्योंकि बटर और क्रीम के बिना तो dal makhani अधूरी है। यहाँ पर थोड़ा सा मैंने धनिया पत्ता डाल दिया क्योंकि मैं अपने हर दाल में धनिया पत्ता डाल दी हूँ, बट अगर आपको पसंद नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। और यहाँ पर हमारी बहुत ही मज़ेदार सी dal makhani बनकर तैयार हो गई है दोस्तों। उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। बहुत ही कम मसाले और बहुत ही सिंपल मसालों के साथ मैंने इसे बनाया है और इसका जब आप टेस्ट करके देखेंगे तो बस पूछे ही मत, इतना लाजवाब बनके ये तैयार होता है कि सब आपकी तारीफ़ करेंगे। उम्मीद करती हूँ दोस्तों आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। और अगर आप चाहते हैं कि और अच्छी अच्छी रेसिपीज़ मैं आपके सामने लेकर आऊँ तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। तो चलिए मिलते हैं अगली रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।